Hello and welcome back again friends, मैं मनीष सैनी एक बार फिर आपका स्वागत करता हूं। साथियों, आज के वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं PGI Chandigarh के द्वारा जो MSc nursing entrance exam conduct करवाया गया था ट्वेंटी थर्ड ऑफ मई को, उसका रिजल्ट डिक्लेयर कर दिया गया है। इसी के साथ काउंसलिंग की जो भी डिटेल्स हैं वो भी यहाँ पर डिक्लेयर कर दी गई हैं। तो अब आपको पहले राउंड का जो काउंसलिंग होना है उसमें आपको कब कैसे पार्टिसिपेट करना है वो हम आपको बताने वाले हैं। तो वीडियो को शेयर, चैनल को बिल्कुल आप सब्सक्राइब कीजिएगा। देखिए यहाँ पर सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे नॉन पीजीआई, मतलब वे सभी कैंडिडेट जो इन सर्विस नहीं थे उनके लिए ये लिस्ट है। इसके अलावा जिन्होंने इन सर्विस एजुकेशन के लिए अप्लाई किया था PGI Chandigarh से, उनकी भी यहाँ पर जो मेरिट लिस्ट है वो रिलीज की गई है। तो सबसे पहले जो भी कैंडिडेट यहाँ पर क्वालिफाई हुए हैं वो अपना रोल नंबर यहाँ पर मैच कर सकते हैं। हालांकि वे सभी कैंडिडेट जिन्होंने PGI Chandigarh का 23 मई को जो एंट्रेंस एग्ज़ाम कंडक्ट हुआ है, जो भी कैंडिडेट हैं जिन्होंने भी पार्टिसिपेट किया था वो सभी अपना स्कोर कार्ड देख सकते हैं। स्कोर कार्ड देखने के लिए आपको जो लिंक है वो हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगा, या फिर जो ये वीडियो आप अभी देख रहे हैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आप जब नीचे जाएंगे तो वहाँ पर भी आपको PGI Chandigarh मेरिट लिस्ट या फिर आपको स्कोर कार्ड का लिंक अवेलेबल हो जाएगा। अब हम यहाँ पर आपको ये भी बताने वाले हैं कि आपको काउंसलिंग में कैसे पार्टिसिपेट करना है, कौन-कौन से डॉक्यूमेंट आपको लेके जाने होते हैं, डॉक्यूमेंट आपको किस वे में लेके जाने होते हैं, फोटोकॉपीज का क्या करना है, सारी डिटेल में बातें डिस्कस करेंगे। तो चलिए अब हम आपको शेड्यूल की तरफ लेके चलते हैं कि जो काउंसलिंग का जो शेड्यूल है वो किस प्रकार रखा गया है, कितने परसेंटाइल वाले कैंडिडेट यहाँ पर जाएंगे, किन किन परसेंटाइल वाले कैंडिडेट को कैटेगरी वाइज बुलाया गया है। तो चलिए डायरेक्ट आपको उस नोटिफिकेशन की तरफ लेके चलते हैं। तो जैसा कि आप देख पा रहे हैं यहाँ पर पीजीआई ने काउंसलिंग के लिए आपको बुलाया है, और ये कब बुलाया है जैसा कि यहाँ पर आप देख पा रहे हैं ट्वेंटी ऑफ जून को आपका यहाँ पर काउंसलिंग का पहला राउंड होने वाला है। तो वे सभी कैंडिडेट जिन्होंने इस एग्ज़ाम में क्वालिफाई किया है उन सभी को जाना है कि नहीं जाना है, ये एक बार आप परसेंटाइल देख लीजिएगा। अगर आप जनरल कैटेगरी से हैं और नॉन पीजीआई कैंडिडेट हैं, मतलब आप पीजीआई में जॉब नहीं करते हैं, मतलब इन सर्विस जो कैंडिडेट थे उनके लिए यहाँ पर पीजीआई स्टाफ लिखा गया है। और वे सभी कैंडिडेट जिन्होंने ऑल ओवर इंडिया से यहाँ पर अप्लाई किया है वे सभी नॉन पीजीआई कैंडिडेट हैं। तो जनरल कैटेगरी में यदि आपके अबाव 50 परसेंटाइल हैं तो आप यहाँ पर काउंसलिंग में पार्टिसिपेट करेंगी या करेंगे। ओबीसी के लिए 45 परसेंटाइल रखे गए हैं, एससी के लिए सेम है, एसटी में कोई भी कैंडिडेट क्वालिफाई नहीं हुआ है। हालांकि वे सभी कैंडिडेट जो एसटी कैटेगरी में थे और जिन्होंने जनरल को फाइट किया है वो यहाँ पर पार्टिसिपेट कर सकेंगे।
इसके अलावा जो पीजीआई का जो स्टाफ था जिन्होंने इन सर्विस एजुकेशन के लिए यहाँ पर अप्लाई किया था, उनके लिए यहाँ पर जनरल के लिए 66 परसेंटाइल है, बाकी ओबीसी और एससी के लिए 45 परसेंटाइल रखे गए हैं। अगर आपके 45 परसेंटाइल हैं तो भी आप पार्टिसिपेट कर सकते या कर सकती हैं, अगर इससे अबाव हैं तो भी आप यहाँ पर कर सकते हैं। अब देखिए यहाँ पर जो भी क्वालिफाइड जो कैंडिडेट हैं उनको क्या करना होगा कि PGI CHANDIGARH में आपको रिपोर्ट करना है मॉर्निंग में एट ए एम से लेकर ट्वेल्व नॉन तक। आपको वहाँ पर ओरिजिनल डॉक्यूमेंट आपके जितने भी हैं, आपको अपने नर्सिंग की जो भी आपकी डिग्री है, जो भी आपका नर्सिंग काउंसिल का सर्टिफिकेट है, आपकी सारी जो मार्कशीट्स हैं, आपका जो आधार कार्ड है, वो सभी आपको लेके जाने हैं। आपको फ़ोटो भी अपनी लेके आनी है, टेंथ ट्वेल्थ की मार्कशीट भी आपको लेके आनी है। इसके अलावा आपको बता दें कि दो डीडी भी आपको लेके जानी है। डीडी आप किसी भी नेशनल बैंक से बनवा सकते हैं, एसबीआई से बनवा सकते हैं, पीएनबी से बनवा सकते हैं, बैंक ऑफ इंडिया से बनवा सकते हैं। तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है कि आपको कोई एक स्पेसिफिक बैंक में जाने की आवश्यकता है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। डीडी आप जब भी बनवाएंगे तो ये थोड़ा ध्यान में रखिएगा, डीडी आपको post graduate institute of medical education and research Chandigarh के नाम से ही बनवाना है, ये आप थोड़ा ध्यान में रखिएगा। जो पहली डीडी है वो आपको 2650 रुपीज़ की बनवानी है और जो सिक्योरिटी मनी आपसे जो ली जाएगी उसके लिए आपको 10,000 की डीडी बनवानी है। अगर किसी कैंडिडेट का सिलेक्शन नहीं होता है तो आपको ये पैसा रिफंड हो जाएगा। आप अपनी डीडी जिस बैंक से आप बनवा रहे हैं उसी बैंक में जाके उसको तोड़वा सकते हैं। इसके लिए थोड़ा बहुत चार्ज बैंक वाले काटते हैं, बाकी पैसा आपको रिफंड कर दिया जाएगा। इसके अलावा आपको बता दें कि अगर कोई भी आपको समस्या आती है तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं, टेलीग्राम इंस्टाग्राम पर मैसेज कर सकते हैं, आपकी हर एक क्वेश्चंस का आपको रिप्लाई दिया जाएगा। धन्यवाद साथियों।